जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल foji maths academy में। दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेशली ये वीडियो बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन रहता है कि सर एग्जाम अभी जैसे नोटिस आया ssc gd का कि आपके मई से नोटिफिकेशन आ जाएगी और मई से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, मई और जून में फॉर्म आपके भरे जाएंगे, तो कब एग्जाम होगा, एग्जाम के कितने दिन बाद में फिजिकल होता है और फिजिकल के कितने दिन बाद में मेडिकल होता है, तो इस पूरी प्रोसेस में कब कब होगा, कब फाइनल मेरिट आएगी, ये पूरी की पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ दोस्तों इस वीडियो में कि आपके जो एग्जाम कब होंगे, एग्जाम के बाद में आपकी जो फिजिकल की डेट आएगी वो कब रहेगी, कितने दिन का आपको समय मिल जाएगा, उसके बाद में जो मेडिकल का समय आएगा उसमें कितना दिन लग जाएगा और मेडिकल के बाद में आपको जो री मेडिकल होगा उसमें कितना समय लग जाएगा, ये पूरी की पूरी आपको मैं डिटेल देने वाला हूँ। और फिजिकल जिस आपकी रनिंग किसकी किस हिसाब से होगी, किस हिसाब से इसके कॉल लेटर आते हैं, किस हिसाब से जैसे आपके फिजिकल के टाइम कॉल लेटर आएंगे, किस हिसाब से आपके मेडिकल के टाइम आएगी, तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ दोस्तों। तो एग्जाम के पहले मैं बात बता दूं कि एग्जाम तो आप सभी को पता है, एग्जाम के लिए कोई डेट पोस्टपोन नहीं है, सेम डेट है और आपको ssc gd की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। एग्जाम आपके अगस्त में ही है दोस्तों। और एग्जाम की तैयारी के लिए मैं आपको बता दूं कि बहुत ही अच्छी गाइड है, ऑल इन वन गाइड है, काफ़ी अच्छी है, मैं भी पढ़ के देखा हूँ इसको, बहुत अच्छी गाइड है। अगर आपने परचेस नहीं की है तो अमेजन से आप परचेस कर सकते हो, नीचे लिंक है। अच्छी गाइड है, इसमें चारों सब्जेक्ट दिए हुए हैं एक ही गाइड में, यानी ऑल इन वन और बेस्ट प्राइस में ही है, ठीक है। अमेजन पे बेस्ट सेलर भी बुक हो रखी है, बहुत ही अच्छी बुक, अगर आपने अभी तक परचेस नहीं किया तो कर सकते हो दोस्तों। अगर हम बात करें कि आपके जो एग्जाम कब होंगे, एग्जाम के कितने दिन बाद में फिजिकल होगा, फिजिकल कितने दिन बाद में मेडिकल होगा, किसका फिजिकल पहले होगा किसके बाद में होंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक एग्जाम की जो डेट है वो आप सभी को पता है दो अगस्त से पच्चीस अगस्त है, यानी उसमें कोई पोस्टपोन नहीं किया। आपके एग्जाम तो अगस्त में होने होने, ये तो आप सभी को पता है क्योंकि एसएससी ने अपने कैलेंडर में दे दिया, लेकिन फिजिकल और मेडिकल की डेटें एसएससी कभी भी अपने कैलेंडर में नहीं देती। आपको मैं बता दूं, जैसे ही आपकी एग्जाम की यानी एग्जाम की मेरिट आएगी उसके बाद में आपकी फिजिकल की डेटें शुरू हो जाएगी और वो आपको एक लिस्ट, ऑनलाइन लिस्ट दे देंगे या कॉल लेटर आपके पास में घर पे आ जाएंगे मेडिकल के लिए, फिजिकल के लिए, और उसी समय फिजिकल के टाइम आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होते हैं, यानी सभी डॉक्यूमेंट्स उसी समय आपके लगते हैं, तो उनका भी आपको ध्यान रखना। अब अगस्त में आपके अगर एग्जाम हो रहे हैं दोस्तों, यानी दो अगस्त से पच्चीस अगस्त तक, तो यानी पच्चीस अगस्त तक आपके एग्जाम चलेंगे। अगस्त से अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, यानी नवंबर महीने में, यानी तीसरे महीने में आपकी आएगी इसकी मेरिट। किसकी? केवल क्वेश्चन पेपर की। जो आपका एग्जाम होगा उसकी मेरिट कौन से महीने में आएगी? नवंबर में आएगी, हंड्रेड परसेंट। तीसरे महीने तक इसकी मेरिट आती आती है, यानी एक से दो महीने का समय ले लेते हैं। क्यों ले लेते हैं? नॉर्मलाइजेशन की वजह से, ठीक है दोस्तों। मैं आपको एक नॉर्मलाइजेशन का वीडियो भी बना के बताऊंगा कि नॉर्मलाइजेशन कैसे होता है, किस आधार पर नॉर्मलाइजेशन होता है और क्यों कईयों के नंबर बहुत ज़्यादा चले जाते हैं, कईयों के नंबर उसमें कम भी हो जाते हैं, ठीक है। उस पर भी एक वीडियो बनाऊंगा। तो होगा क्या, नॉर्मलाइजेशन की वजह से सभी शिफ्टों को कंपेयर किया जाता है तो उसमें समय लग जाता है।
अब बात आती है आगे कि आपके जो मेरिट आएगी वो आएगी नवंबर तक आएगी, तीसरे महीने में। उसके बाद में जो फिजिकल की आपकी डेट रहेगी दिसंबर के महीने में, दिसंबर जनवरी के आसपास आपके फिजिकल होंगे। उसके लिए अब किसका नंबर पहले आएगा किसका बाद में आएगा, तो दोस्तों मैं बता दूँ अल्फ़ाबेट के हिसाब से आपके यानी अकॉर्डिंग टू अल्फ़ाबेट आपकी कॉल लेटर आएंगे फिजिकल के, यानी अल्फ़ाबेट या शुरू से शुरू कर सकते हैं, या फादर नाम के अल्फ़ाबेट से शुरू कर सकते हैं, या मदर नाम के अल्फ़ाबेट से शुरू कर सकते हैं, या आपके खुद के अल्फ़ाबेट से शुरू कर सकते हैं कि भाई ये अल्फ़ाबेट वाले इस डेट को, ये अल्फ़ाबेट वाले इस डेट को, ये अल्फ़ाबेट वाले इस डेट को, ऐसे करके इसके आते हैं क्या फिजिकल की डेट। और आपका फिजिकल रहेगा दिसंबर या जनवरी के आसपास। यानी आपको पेपर देने के बाद में कम से कम कम से कम ढाई से तीन महीने का समय हर एक बंदे को लग जाएगा फिजिकल पास करने के लिए। यानी फिजिकल फाइट करने के लिए, यानी फिजिकल की तैयारी करने के लिए कितना समय मिल जाएगा, ढाई से तीन महीने, जो कि कम समय नहीं है। ढाई से तीन महीने बहुत बड़ा समय है। एक महीने अगर आप तैयारी कर लोगे ना पाँच किलोमीटर रनिंग की, तो बीस मिनट में कर दोगे। हर एक कोई, हर कोई कर देगा, भले वो सोलह सौ मीटर की रनिंग कभी नहीं हुई हो उसे, लेकिन वो पाँच किलोमीटर की रनिंग कर देगा। तो जो भी बच्चे हैं जो अभी तक नहीं कर पाए हैं तैयारी, तो इस बात का ध्यान रखें कि वो फिजिकल की तैयारी कब करें, एग्जाम होने के बाद में, यानी जिस दिन आपका एग्जाम हो जाए उसके बाद में आपके तीन महीने, और आपको तैयारी कितनी करनी है, एक से डेढ़ महीना, ठीक है, एक से डेढ़ महीने आपको तैयारी करनी है। तो आपकी फिजिकल होंगे ये मान के चलिए दिसंबर या जनवरी में ये फाइनल है। अगर अगस्त में आपके पेपर होते हैं तो आपकी मेरिट आने के बाद में, और अकॉर्डिंग टू एसएससी अभी अगस्त में ही आपके पेपर है। तो फिजिकल की तैयारी आपको अभी बिल्कुल नहीं करनी है, अभी केवल पेपर पे फोकस करना है। फिजिकल की तैयारी जिस दिन आप पेपर फाइट कर लो, पेपर में अच्छे नंबर आ जाए आपके, उस दिन करना है। लेकिन उस दिन आप ये नहीं सोचना है कि मेरिट में नंबर आने के बाद में तैयारी करूँ, नहीं, जिस दिन आपका एग्जाम हो जाए उस दिन से फिर फिजिकल की तैयारी शुरू कर देना है। अब इसके बाद में करते हैं मेडिकल की बात। तो दोस्तों मैं बताऊँ कम से कम इसके फिजिकल चलते हैं दो से ढाई महीने। दो से ढाई महीने का मतलब हो गया जनवरी फरवरी और मार्च तक इसके फिजिकल चलते रहेंगे। जनवरी फरवरी तो पक्की मान लीजिए, जनवरी फरवरी यानी दो से ढाई महीने के आसपास इसके चलते हैं फिजिकल, ठीक है। तो जनवरी फरवरी हो गया। फिर इसकी अगली जो मेरिट आती है उसमें दो से ढाई महीने, ज़्यादा समय नहीं लगता, दो ढाई महीने और लग जाते हैं। तो फरवरी से मार्च अप्रैल मई, यानी मई तक, मई या जून में आपकी फिर से सेकंड लिस्ट आ जाएगी मेरिट की, जिन बच्चों का मेडिकल होना है। फिर जो बच्चों का मेडिकल की जो लिस्ट आएगी उसके एक महीने बाद में आपको मेडिकल के लिए फिर अल्फ़ाबेट के हिसाब से बुला लिया जाएगा। और मेडिकल चलता है इसका दो महीने, दो महीने से प्लस ही चलता है मेडिकल। फिर दो महीने का प्लस का मतलब हो गया आपका फिर अगस्त आ गया। और उसके बाद में फिर जिन बच्चों को पॉइंट दिए जाते हैं उनको तीस दिन दिन का समय दिया जाता है। फिर वो रीमेडिकल और मेडिकल की प्रोसेस लगभग लगभग इस वैकेंसी में आठ, छः से सात या आठ महीने कवर कर लेती है, आठ महीने प्लस। इसी कारण इस वैकेंसी में समय लगता है ढाई साल के आसपास, क्योंकि इसका जो मेडिकल की प्रोसेस है पहले तो आपके पूरे मेडिकल करने में दो से ढाई महीने इसमें लग जाता है। फिर रीमेडिकल के लिए आपको टाइम दिया जाता है तीस दिन का, तो फिर साढ़े तीन महीने, फिर रीमेडिकल चेक होते हैं वापस, तो मतलब फिर उसमें दो महीने के आसपास लग जाते हैं। कुल मिला के पाँच छः सात महीने कवर कर लेते हैं। फिर जाके यानी जनवरी फरवरी मार्च आ जाता है और दो ढाई साल हो जाता है, उसके बाद में आती है इसकी फाइनल मेरिट, यानी पूरी वैकेंसी में आपको ढाई ढाई साल, यानी कम से कम मान के चलिए दो से ढाई साल का समय लग जाता है। इसीलिए तैयारी रंज के करनी है, दबा के करनी है, क्योंकि तीन साल बाद में आप ओवरेज हो जाओगे। ये जो वैकेंसी आ रही है वापस चौथी ईयर में आ रही है और पिछले बच्चों को ज्वाइनिंग देते देते तीन साल का समय लग गया था दोस्तों। इसलिए तैयारी क्या करनी है आपको, रंज के करनी है। जय हिंद, जय भारत।